आज की इस वीडियो में मैं नींबू की अचार की रेसिपी शेयर करूंगी। दोस्तों, नींबू का अचार तो आप हमेशा बनाते हो और बिल्कुल परफेक्ट बनता है, खट्टा मीठा या फिर खट्टा चटपटा। तो आज मैं खट्टा और चटपटा नींबू का अचार बनाने जा रही हूँ। इस तरीके से एक बार बना के देखिएगा, बहुत जल्दी बनेगा, चाहे दस साल रखिए, नींबू का अचार ख़राब नहीं होगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पर लिया है मैंने नींबू, दस से बारह नींबू लिया है मैंने। थोड़ा बड़े साइज़ का नींबू है, लगभग 500 ग्राम नींबू है, 150 ग्राम हरी मिर्च है। इन दोनों चीज़ों को मैंने धो लिया है और पोंछ लिया है। अब मिर्ची का डंठल इस तरीके से तोड़ करके तैयार कर लीजिए। अब मिर्ची का डंठल टूट गया है और नींबू में हल्का हल्का पानी लगा हुआ है, तो इसे मैं किचन टॉवल से इस तरीके से पोंछ देती हूँ। आप भी अच्छे से पानी को पोंछ करके सुखा लेना। अब नींबू को काट लेते हैं। तो इस तरीके से पहले दो टुकड़ों में काटिए और फिर इस तरीके से काट दीजिए। आप चाहे तो और भी छोटा टुकड़ा इसके काट सकते हैं और जो सामने सामने बीज दिखाई दे रहा है वो निकाल दीजिए। तो इस तरीके से बीज को निकाल लेंगे और सारे नींबू को काट करके तैयार कर ले। टुकड़ा अगर बड़ा लग रहा है तो आप बीच से एक टुकड़ा और काट करके नींबू को छोटा कर दीजिए। तो अब यहाँ पर नींबू कट करके तैयार हो गया है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर नमक अच्छे से मिक्स हो गया है। इसके ऊपर एक ढक्कन लगा के तीन से चार दिन तक गलने के लिए छोड़ देंगे और बीच बीच में हिलाते रहिए इसे। अब मिर्ची को काट करके तैयार कर लेते हैं। तो इस तरीके से डंठल इसका अच्छे से हटा देंगे और बीच से चीरा लगा देंगे। एक तरफ का चीरा मैं लगा छोड़ती रही हूँ इसको, मतलब आप दो टुकड़ों में, छोटे छोटे टुकड़ों में और इस तरीके से लंबे लंबे एक तरफ से लगा भी रहने दे सकते हैं। तो अब यहाँ पर मिर्ची कट करके तैयार हो गया। अब मसाले देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन लिया है, पैन में डाली हूँ मैं एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच methi। आप जो चम्मच देख रहे हैं नाप उसी का लेना। और बारह से पंद्रह काली मिर्च के दाने, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया के दाने। अब इन मसालों को भून लेंगे। नींबू के अचार में बहुत सारा मसाला भी नहीं जाता, मसाला कम ही डालना नींबू का अचार बनाते हो। तो मसाले भून जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। और इसमें दो चम्मच मैंने सरसों डाला है, राई के दाने। आप पीली सरसों भी डाल सकते हैं। गरम पैन है तो इसमें सरसों हल्का सा भून जाएगा, फैला करके छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर मसाले ठंडे हो गए हैं, मिक्सी के जार में डाल लीजिए, ढक्कन लगा करके मसाले को पीस लीजिए।
मसाले को इस तरीके से खरदरा ही पीसना, बिल्कुल पतला नहीं करना है ताकि नींबू के टुकड़ों पर अच्छे से चिपके और अच्छा सा अचार बन का टेस्ट तैयार हो। अब यहाँ पर आज चौथा दिन है, ढक्कन हटा देंगे। आप देख सकते हैं नींबू से काफ़ी सारा पानी निकल गया है। एक टुकड़ा तोड़ करके देख लीजिए, इस तरीके से नींबू का छिलका जो है अच्छे से गल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें मसाले डालते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मिर्च डाल लेंगे और मिर्च को नींबू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मिर्ची भी अच्छे से खट्टा हो जाए। नींबू के में जो रस निकला है उसमें मिर्ची अच्छी तरीके से डूब जाए। अब यहाँ पर एक चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो पिसी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हो। एक चम्मच कलौंजी डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन और कलौंजी को हल्का सा भून लेना, फिर डालना। अब डालेंगे दो चम्मच काला नमक, क्योंकि नॉर्मल नमक मैंने एक चम्मच पहले ही डाल लिया है तो ये नमक परफेक्ट रहेगा। तो चुटकी बराबर हींग डालेंगे और इस पीसे हुए मसाले को हम डाल लेंगे। अब डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल बहुत ज़्यादा नींबू के अचार में नहीं डालेंगे, बिल्कुल दो चम्मच मैंने तेल डाला है। अब इस तरीके से अचार को मिक्स कर दीजिए। नींबू के अचार में काला नमक डालना बहुत टेस्टी बनेगा। काला नमक से नींबू का अचार बहुत टेस्टी बनता है और बहुत खुल के स्वाद आता है। तो इस तरीके से अचार को एक बार ज़रूर ट्राई करना। अभी अचार मिक्स हो गया, आप देख सकते हैं अच्छा जूसी जूसी हो गया है। नींबू और मिर्ची भी गल गया, अचार हमारा परफेक्ट तैयार है। अब मैं इसे जार में डाल लेती हूँ। तो इस तरीके से सूखा डब्बा लेना और अचार को अच्छी तरीके से डाल देना और डालते हुए कच्ची से इस तरीके से आप दबा दीजिए ताकि जो तेल और इसके नींबू के पानी है ऊपर आ जाए और अचार हमारा सेफ रहे। तो अचार मैंने डाल दिया है। अब एक टिश्यू पेपर लगा करके ढक्कन लगा देते हैं। अचार गलेगा तो इसमें भाप बनेगा और अचार के अंदर पानी गिर जाएगा तो अचार ख़राब हो सकता है, इसलिए मैंने टिश्यू पेपर चार से पाँच दिन के लिए लगा दिया है। अब पाँच दिन के बाद में टिश्यू पेपर हटा देंगे। अचार बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। धूप में रखने की कोई ज़रूरत नहीं, अचार ठंडा में ही बन करके तैयार हो जाएगा। तो कैसी लगी ये अचार की वीडियो, अपने विचार कमेंट बॉक्स में शेयर करना।